दोस्तों, अब एक और नई वीडियो यहाँ पे निकल के आ रही है। 20 करोड़ से ज्यादा का कैश, कुछ और गोल्ड बार्स और कुछ और वैल्यूएबल्स यहाँ पे पाए गए हैं एक और दूसरे फ्लैट से, जो कि अर्पिता मुखर्जी का ही है, बेगारिया इलाके में। और ये ओवरऑल जो फ्लैट है ये अर्पिता मुखर्जी के स्टेटमेंट के बेसिस पे ही ट्रैक किया गया। तीन काउंटिंग मशीन्स यहाँ पे लाई गई, ओवरऑल बैठ के यहाँ पे लोग काउंट कर रहे हैं। ईडी के ऑफिशियल्स पूरा रात पैसा यहाँ पे काउंट करते रहे, तब जाके ओवरऑल पता चल रहा है कि 20 करोड़ से ज्यादा यहाँ पे सीज हुआ। ये जो कैश रिकवर हुआ है ये क्लब टाउन हाइट्स नाम के अपार्टमेंट से रिकवर हुआ है बेघारिया से। और ये जो फ्लैट है ये भी ऑब्वियसली बात है अर्पिता मुखर्जी के पास ही है। जब से ये स्कैम हुआ है पार्था चटर्जी को और अर्पिता मुखर्जी दोनों को यहाँ पे अरेस्ट कर लिया गया। अब जब मुसीबत सर पे आती है तो सब ओवरऑल अपने आप को पीछे खींच लेते हैं। अर्पिता मुखर्जी बोल रही है कि मुझे बैंक की तरह यहाँ पे इस्तेमाल किया गया, मेरा यहाँ पे कोई भी लेना देना नहीं है। और पार्था चटर्जी यहाँ पे ठीक ठाक फंस गए हैं। अब इस कंटेक्स्ट में आज के द हिंदू में भी एक बड़ा ही अच्छा आर्टिकल आया हुआ है। इस पर्टिकुलर आर्टिकल में यह बताया गया है कि इस बार पार्था चटर्जी को ओवरऑल सपोर्ट नहीं मिल रहा है तृणमूल कांग्रेस की तरफ से। देखिए, तृणमूल कांग्रेस के ऊपर पहले भी बहुत से करप्शन के इल्जाम लगाए गए हैं। For example Saradha chit fund scam, एक नारद स्टिंग केस था। इस बात को लेकर पहले भी तृणमूल कांग्रेस के लीडर्स के ऊपर इल्जाम लगे और पहले क्या हुआ था कि जब ये इल्जाम लगे थे तो तृणमूल कांग्रेस ने अपने पार्टी के मेंबर्स को डिफेंड किया था। इस बार एक अलग चीज निकल के आ रही है कि जब पार्था चटर्जी जी फंसे हैं, इनको तृणमूल कांग्रेस ओपनली सपोर्ट नहीं कर रही है। हालांकि बीच में एक न्यूज ये भी निकल के आई थी कि पार्था चटर्जी को जब ईडी ने अरेस्ट किया तो उसके बाद उन्होंने ममता बनर्जी जी को कॉल किया। तीन कॉल्स अनाउंसड गई और चौथी कॉल में ब्लॉक कर दिए गए। मतलब ओवरऑल तृणमूल कांग्रेस की जो लीडरशिप है उसने साफ साफ यहां पे बोल दिया है कि अगर पार्था चटर्जी जी रिस्पॉन्सिबल पाए जाते हैं तो आप उनको जो भी रूल ऑफ the law के हिसाब से करना हो करिए। लेकिन एक और मॉरल एंगल यहां पे निकल के आ रहा है कि अभी भी जो कॉमर्स मिनिस्टर की कुर्सी है बंगाल के कैबिनेट में पार्था चटर्जी के पास, वो कुर्सी उनसे नहीं छीनी गई है। तो अभी तक वो मिनिस्टर बने हुए हैं। पार्था चटर्जी जी से पूछा कि भाई तुम कुर्सी कब छोड़ रहे हो, तो उन्होंने बोला मैं कुर्सी क्यों छोड़ू, मैं गलत नहीं हूं। ये कैश कहां से मिला ये अभी के लिए अकाउंटेड नहीं। मैं आपको एक और बात बता दूं, ये केस अभी लंबा जाएगा। ये जो पर्टिकुलर ईडी है इसको prevention of money laundering act के अंदर ताकत दे दी गई है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। आज के करंट अफेयर्स में मैंने आपको पढ़ाया। तो अगर आप पीएमएलए के अंदर ट्राई किए गए हो तो आपको बेल भी नहीं मिल पाएगी प्रॉपर तरीके से, और अपनी बेल के लिए आपको ही वहां पे प्रूफ देना पड़ेगा। तो ओवरऑल ये जो पैसा सीज हुआ है, ओवरऑल ये जो रिक्रूटमेंट में घपलेबाजी हुई है, जो पैसा सीज हुआ है, इसमें अगर कोई भी एंगल फॉरेन में पैसा मनी लॉन्ड्रिंग से जुड़ता है अगर, तो उस केस में फिर काफी बड़े मुसीबत में फंस सकते हैं पार्था चटर्जी जी।
अब इस बात को लेकर द हिंदू में एक बड़ा ही अच्छा एडिटोरियल दिया गया है। इस पर्टिकुलर एडिटोरियल में बोला गया है कि भाई देखिए, तृणमूल कांग्रेस को in its own capacity responsibility दिखानी पड़ेगी। जो भी करप्शन के इल्जाम इनके ऊपर लग रहे हैं उसको टैकल करने की जरूरत है और लगातार इनके ऊपर करप्शन के इल्जाम लगे हैं, उसके बावजूद ये यहाँ पे जीते हैं। हाँ, इस बार अच्छी चीज यह है कि तृणमूल कांग्रेस ओपनली पार्था चटर्जी के फेवर में नहीं आ रहा है, हालांकि उनको पार्टी से और कैबिनेट की कुर्सी से भी नहीं हटाया, एक चीज। दूसरी चीज, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट यहां पे जो भी इन्वेस्टिगेशन कर रही है, बात शिव सहाय साहब ने आज के द हिंदू एडिटोरियल में बोली है। जो आपका नारद स्ट्रिंग केस हुआ था ना, उसमें तृणमूल कांग्रेस के जो लीडर्स इन्वॉल्व थे उनके पीछे ईडी गई, लेकिन वो लीडर्स जो तृणमूल कांग्रेस को छोड़ के बीजेपी में आ गए उनके पीछे नहीं गई। तो ओवरऑल ये जो पार्शियलिटी का इल्जाम लगाया जा रहा है इसको यहां पे एड्रेस करने की जरूरत है। तो शिव सहाय जी ने आज के द हिंदू एडिटोरियल में साफ साफ बोला है कि ओवरऑल करप्शन के स्कैम को हटाना जरूरी है, खासकर वो स्कैम जो सरकारी जॉबों में होता है, क्योंकि सरकारी जॉब वैसे भी बहुत कम है। तो इन कम सरकारी जॉब में अगर पैसे लेके किसी को रिक्रूट किया जा रहा है तो वो गलत है। तो इस प्रकार के स्कैम्स को उखाड़ के सामने लाना जरूरी है। But the at the same point of time in scams को इंपार्शियल तरीके से इन्वेस्टिगेट करना जरूरी है। एक को टारगेट किया, दूसरे को टारगेट नहीं किया, ये सही नहीं है। दूसरा, तृणमूल कांग्रेस को यहां पे अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी लानी जरूरी है। अब ओवरऑल अगर पार्था चटर्जी के सामने ये इल्जाम निकल के आ रहा है तो तृणमूल कांग्रेस की लीडरशिप को कोई ना कोई एक्शन लेना चाहिए। ओपनली सपोर्ट नहीं किया है तो एक्शन भी यहां पे नहीं लिया। और ओवरऑल परतें अभी खुलेंगी, क्योंकि एक फ्लैट पे छापा मारा तो एक पैसा मिला, अभी दूसरे फ्लैट पे छापा मारा तो 20 करोड़ और, और, और गोल्ड बार्स मिल गए। ये तो तब है जब ओवरऑल इस केस की जानकारी पिछले कई महीनों से चल रही है, तब जाके इतना पैसा तो दो फ्लैटों में दबा हुआ है। इसके अलावा और कितना पैसा आया होगा, वो कहां स्टैश किया गया है, पीएमएलए का क्या एंगल है, ये भाई धीरे धीरे आगे पता चलेगा। तो अपने आप में ओवरऑल करप्शन के इंसिडेंट्स को रोकने के लिए ये आप कह सकते हो एक अच्छी न्यूज है, ईडी का एक्शन है। इसको बहुत सारे लोग पॉलिटिकल एंगल देंगे, बहुत सारे लोग एथिकल एंगल देंगे। एक बड़ा मुद्दा यहाँ पे ये उठता है कि ओवरऑल ये स्कैम अगर प्रूव हो जाता है तो जिन लोगों को नौकरियां मिली उनकी नौकरियां बचेंगी जाएंगी, नोबडी नोस। तो जैसे भी न्यूज आगे आएगी मैं आपके साथ यहाँ पे डिस्कस करूं। इस न्यूज से रिलेटेड जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो एग्जाम के रिस्पेक्ट में आपको काम आएगा, इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट की ताकत को बढ़ाना। Prevention of money laundering act 2002 के अंदर जो रिसेंट अमेंडमेंट्स किए गए हैं, जिसके चलते समन के समय पे, सीजर के समय पे, अरेस्ट के समय पे ओवरऑल ये जो ईडी है उसको एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ताकत दी गई है और उसके साथ साथ बेल आपको मिलेगी नहीं। बेल पाने के लिए, समझिए, बेल पाने के लिए आपको अपनी इनोसेंस को प्रूव करना पड़ेगा। अगर आप अपनी इनोसेंस प्रूव नहीं कर पाए आपको बेल नहीं मिलेगी। दूसरा, समन्स के समय पे सेल्फ इंक्रिमिनेशन वाला आर्टिकल 20 क्लॉज 3 आप इन्वोक नहीं कर सकते। ये दोनों ही चीजें मैंने आज के करंट अफेयर्स में आपको बताई हैं, इन दोनों ही चीजों को ध्यान से समझ लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, किसी भी मेंस के एग्जाम में आप इसे कोट कर सकते हैं। Thank you.